Hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका quick 3ds में। और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे corona render setup with HDRI light mix. So अगर आपने मेरे कोरोना रेंडर किस तरीके से यूज़ करते, बेसिक कोरोना के बारे में मैंने बताया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं वीरे टू कोरोना कैसे कन्वर्ट करना अपनी वीरे की फाइल को कोरोना में, वो मैंने बताया हुआ है। एंड कोरोना के जो रेंडर सेटअप की जो सेटिंग है, वो बेसिक जो सेटिंग है वो मैंने बताई है इसमें, ठीक है, इस वाले वीडियो में। और ये थर्ड पार्ट बन रहा है इसका कोरोना का, जिसमें कि मैं कंप्लीट आपको इसमें light mix के बारे में बताऊंगा और मैप कैसे यूज़ करना है HDRI का मैप एंड उसका कंप्लीट सेटअप कोरोना का। सो अगर आप जानना चाहते हैं कोरोना रेंडर सेटिंग के बारे में एंड HDRI light mix, तो आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो ये एक एक्सटीरियर की फ़ाइल है मेरे पास और ये फ़ाइल है वीरे में, आप देख सकते हैं जैसा कि वीरे 5 में मैंने ये फ़ाइल बनाई हुई है, ठीक है। ये सेटिंग देख सकते हैं आप वीरे की। सो इसको हम कन्वर्ट करेंगे सबसे पहले कोरोना में। सो यहाँ पे ओपन कोरोना कन्वर्टर आता है, सो इसको हम ऑन करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं हमारे ये चीज़ें, ठीक है, एवरीथिंग मटीरियल मैप लाइट, इसको स्टार्ट कन्वर्जन हमने करना है, ठीक है। सो जो भी हमारे मटेरियल मैप और लाइट्स जो भी इसमें लगे हैं ये सारे कन्वर्ट हो जाएंगे, इवन प्रॉक्सी भी। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कुछ लिखा हुआ आएगा, इसको आप पढ़ सकते हैं, इसको ओके करना है। और यहाँ पे ये पाथ पूछेगा, सेव फाइल पाथ जो प्रॉक्सी का है, ठीक है। सो सेम फाइल पाथ अगर आप देना चाहते हैं तो आप इस पर कन्वर्ट प्रॉक्सी कर सकते हैं। सो इसको ये कोरोना में कन्वर्ट कर देगा, वीरे की जो प्रॉक्सी है उसको कोरोना प्रॉक्सी में कन्वर्ट कर देगा। थोड़ा सा टाइम लेगा, डिपेंड करता है आपके सीन में कितनी ज़्यादा प्रॉक्सी है। सो इसने कन्वर्ट कर दिया है कोरोना में, ठीक है। यहाँ से आप इसको क्लोज़ कर दीजिए और ये हमारा हो गया है। आप जैसे देख सकते हैं ये सीन आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ इसको। सो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी हमारे जो टेक्सचर है ये दिखा नहीं रहा है, इसमें टेक्सचर मिसिंग आ रहे हैं हमारे। सो टेक्सचर्स के लिए हम राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे मटेरियल में जाएंगे और शो मटेरियल विद मैप्स पे ऑन करेंगे तो हमारे जो टेक्सचर्स है वो हमारे को दिखना शुरू हो जाएंगे। सो इसके बाद हमारा जो वीरे का कैमरा है इसको भी हम कन्वर्ट करते हैं कोरोना में। सो सिंपली हमने क्रिएट कोरोना कैमरा पे क्लिक कर देना है, ठीक है। सो ये हमारा कैमरा लग गया कोरोना का, बहुत ही सिंपल है। और सेलेक्ट कैमरा टारगेट, इसको हम एडजस्ट कर लेंगे अपने सीन के हिसाब से। सो ये हमारा कोरोना का कैमरा लग गया है, ठीक है। और ये हमारा कोरोना सन है। वीरे कैमरे को हम डिलीट कर लेते हैं।
सो कोरोना सन को हम थोड़ा सा हाइट और दे देते हैं, इसमें एडजस्ट कर लेंगे अपने सीन के हिसाब से। और इसकी इंटेंसिटी आप देख सकते हैं 0.3 मैंने ले रखी है। अभी हम रेंडर सेटअप में जाएंगे और यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें हम सबसे पहले डीनॉइजिंग यूज़ करेंगे, कोरोना हाई क्वालिटी। अगर आप अच्छा डीनॉइजिंग चाहते हैं सो उसके लिए हाई क्वालिटी हम यूज़ करेंगे। और सीन इन्वायरमेंट, इसमें हम आज करेंगे multiple maps setup light mix, ठीक है। और इसका यूज़ मैं आज आपको बताऊंगा, ठीक है। सो मल्टीपल मैप्स या फिर light mix भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। साइज़ हम छोटा कर लेते हैं सबसे पहले, ताकि हमारा जो रेंडर है वो जल्दी हो जाए। एक रेंडर करके भी हम देख लेते हैं कैसा हमारा आउटपुट आ रहा है अभी। तो काफ़ी ज़्यादा बर्न आउट हो रहा है हमारा। सो एक्सपोज़र हम कम कर लेते हैं यहाँ से माइनस में, जितना हम माइनस में जाएंगे उतना ये कम होता जाएगा, ठीक है। सो ये हम यहाँ से एडजस्ट कर लेते हैं जितना हमें ब्राइटनेस चाहिए। सो यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स ये हमको, ठीक है, इसको स्टॉप कर लेते हैं हम, ठीक है। रेंडर हमारा ठीक है। सो अभी हम जाते हैं अपना फिर से रेंडर सेटअप में हम जाएंगे और इसमें हम यूज़ करते हैं अब अपना सीन में, and now we will use multiple maps light mix, ठीक है। इसमें हम HDRI maps डाल सकते हैं एक साथ, काफ़ी सारे हम HDRI map use कर सकते हैं, ठीक है। सो फिलहाल हम समझाने के लिए मैं 4 अभी यूज़ करता हूँ, ठीक है। आप उससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। सो ये हमारा 8 प्रेस किया मैंने इन्वायरमेंट, और यहाँ पे हमारा ऑलरेडी लगा हुआ था HDRI map. सो मैं आपको नए तरीके से बताऊंगा किस तरीके से आपने स्टार्टिंग से ये मैप लगाना है, ठीक है। सो उसके लिए हम सबसे पहले स्टैंडर्ड में जाएंगे, यहाँ से हम मटेरियल में, and then we use Corona, and Corona में हम कोरोना मटेरियल यूज़ करेंगे, ठीक है। यहाँ से ओके किया, कलर मैप में हम जाएंगे, यहाँ से हम ले लेंगे अपना कोरोना का, फिर से कोरोना बिट मैप हम यूज़ करेंगे यहाँ से, आप देख सकते हैं। और इसमें हम HDRI map लेंगे कोरोना बिट मैप में।
सो नीचे आप देख सकते हैं लोड मैप आता है ऑप्शन। सो इस पर हम क्लिक करेंगे और जहाँ पे भी हमारा HDRI map है वहाँ से हम इसको कॉल कर सकते हैं। एक ये मैप लगा लेते हैं हम और इसको हम ड्रैग करके कोरोना बिट में एक खाली स्लॉट में इंस्टांस कर दिया हमने। इसका हम नेमिंग, सो इसमें आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको आउटपुट का ऑप्शन दिखेगा। सो आउटपुट में हमारा जो आउटर अमाउंट है ये हमारा एक्चुअली इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए होता है, ठीक है। और रोटेशन का भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको मैप को रोटेट करना हो सो उसका भी ऑप्शन आता है हमारा। सो उसके लिए आप देख सकते हैं रोटेट डिग्री इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट में जाके आप इसको 45 अगर आप देंगे, देखिए, ठीक है, रोटेट हो रहा है। सो यहाँ से आप इसको रोटेशन कर सकते हैं इस मैप का। और इसको हम रीनेम कर लेते हैं ए के नाम से, ठीक है। और इसको ड्रैग करके हम यहाँ पे खाली वाले जीरो वाले स्लॉट में डाल लेते हैं, ठीक है। इसी को ही हम कॉपी कर लेते हैं एक और, इसको हम बी कर लेते हैं इस बार, और सिंपली हम लोड मैप में जाके इसका मैप चेंज कर देंगे, ठीक है। यहाँ से हम कोई दूसरा HDRI map ले लेते हैं। सो चार डिफरेंट टाइप के हम HDRI map use करके मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारा जो आउटपुट है वो कैसा आएगा। सो सिंगल रेंडर हम करेंगे जिसमें कि हमको चार अलग अलग तरीके के HDRI map हमें दिखेंगे, ठीक है। आप चार से ज़्यादा भी ले सकते हो, फ़िलहाल मैंने समझाने के लिए केवल चार लिए हैं। सो आप अपने हिसाब से इसका आउटपुट अमाउंट कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। सो ये मैंने B हमारा हो गया, अब C हम करेंगे इसको। सो थर्ड नंबर का हम HDRI map डाल लेते हैं यहाँ से। I think ये वाला ठीक रहेगा, इस सनराइज़ वाला, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सो इसको ओपन कर लेते हैं, ओके। सो ये हो गया हमारा C number वाला। सो इसको भी हम ड्रैग करके सेकंड नंबर पे डाल दिया। अब हमारा लास्ट रह गया D number वाला, इसको हम D कर लेते हैं यहाँ से रीनेम, और इसका भी लोड मैप हम दूसरा लगा लेते हैं इसमें कोई और। सो इसमें हम स्नो वाला लेते हैं, ठीक है। ये थोड़ा अलग है, थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा। सो इसको भी ओके कर लेते हैं और इसको भी हम ड्रैग करके अपना लास्ट वाला जो ऑप्शन है इसमें हम डाल देते हैं इंस्टांस करना। और इसके बाद, ठीक है, इसके बाद का जो है मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद हमने यूज़ करना है सेटअप light mix. सो ये क्या काम करता है मैं आपको बता देता हूँ। आप जैसे देख रहे हो लिखा हुआ automatically create separate Separate light select render element for all light groups, ठीक है, this setup light mix. So इस पर आपने क्लिक करना है सिंपली, और यहाँ से जो भी इंस्टांस लाइट होगी उनका एक ग्रुप बना लेगा वो अलग से। सो जनरेट पे आपने क्लिक करना है और रेंडर एलिमेंट्स में आप जाएंगे तो यहाँ पे जनरेट हो चुकी होंगी लाइटें, नीचे आप देख सकते हैं। सो अभी एक्चुअली पहले की भी हमारी वीरे वाली भी है, सो इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ। एक बार मैं सारी डिलीट करके आपको दोबारा से बता देता हूँ किस तरीके से हम ये काम करती है, ठीक है। डिलीट कर दिया। अभी देखिए आप सेटअप light mix पे गया, इंस्टांस लाइट्स एंड जनरेट, तो जो भी हमारे सीन में लाइट्स है उसकी इसने रेंडर एलिमेंट्स में अलग से एक बना दिया इसने, ठीक है। सो इसका यूज़ भी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से यूज़ होगा। और इसके बाद सिंपली आपने रेंडर पे क्लिक कर देना है। सो यहाँ पे light mix का एक ऑप्शन आता है, देख सकते हैं आप, ठीक है। ये इन्वायरमेंट का मतलब कि ये HDRI map जो हमने लगाया है ABCD ऊपर जो आप देख सकते हैं, टोंगल ऑल कर दिया, ठीक है, सारे ऑफ हो गए। अब हम एक एक करके ऑन करके आपको दिखाता हूँ। सो इन्वायरमेंट ए में आप देख सकते हैं, बी में हमने जो लगाया था, सी में जो इन्वायरमेंट लगाया था एंड डी में। सो और ये हमारी जो भी इसमें लाइट है सीन के अंदर फोटोमेट्रिक और ये वेरिएशन आप देख सकते हैं, ठीक है। इनको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं हम, लाइट अगर हमें चाहिए तो ऑन, अदरवाइज ऑफ। ये रेस्ट वाले पे अगर आप जाएंगे, देखिए इंटेंसिटी बढ़ा दी जहाँ पे भी हमारी ये लाइट आ रही थी, ठीक है। आप जो इन्वायरमेंट है इसको भी ब्राइट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें भी अमाउंट आप देख सकते हैं साइड में दे रखा है। सो इन्वायरमेंट ए का हम बढ़ाते हैं, यहाँ से 1 की जगह इसको हम 3 कर देते हैं, ये देखिए, ठीक है। सो हमारा जो सीन है ग्लास में जो रिफ्लेक्शन वगैरह जो भी सारा है सब कुछ इस इन्वायरमेंट का उसने ले लिया है। सो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। जो भी इन्वायरमेंट में आपको कम ज़्यादा लाइट जैसी भी चाहिए उसके हिसाब से हमारी जो बिल्डिंग है उस पर भी फ़र्क पड़ेगा उस इन्वायरमेंट का, जैसा कि आप देख सकते हैं। पोस्ट में हम जाते हैं, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हैं लट्स, ये देखिए क्लिक करते ही इसके बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर है लट्स वगैरह सारे दे रखे हैं, ठीक है, जो कि हमें वीरे में कॉल करना पड़ता है। इसमें ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट इन्होंने दे दिए हुए हैं सारे। सो जो भी आपको सही लगता है, ठीक है, आप वो लगा सकते हैं लट। ये देखिए, ठीक है, अलग अलग टाइप के।
ठीक है, इसकी आप ऑफ भी कर सकते हैं। देखिए ऑफ करके ऐसा दिख रहा है, ऑन करके ऐसा दिख रहा है। इसकी आप ओपेसिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी 1 है तो 0.5 भी कर सकते हैं इस तरीके से। सो मैं 1 ही कर देता हूँ, सही लग रहा है हमें। ब्लूम एंड क्लियर, ठीक है, इस पर भी हम क्लिक करते हैं, ये देखिए, ठीक है, ब्लूम एंड क्लियर का क्या इफेक्ट आ रहा है हमारे इसमें सीन में। बट अभी हमें यहाँ पे ज़रूरत I think नहीं है, इसको हम कम करके देखते हैं। इसका साइज़ 2 कर दिया तो इतना आ रहा है। इसकी इंटेंसिटी भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। ग्लेयर इंटेंसिटी है, ब्लूम ओके 0.1 कर देते हैं इसकी। सो इसके अलावा शार्पनिंग एंड ब्लरिंग है, इसको भी आप ऑन कर सकते हैं, ठीक है, शार्प करने के लिए। सो फीचर्स जो है काफ़ी अच्छे हैं इसके, और इन्होंने जो मेन मेन फीचर्स जो हम यूज़ करते हैं वो इन्होंने दे रखा है इसमें, ठीक है, पोस्ट वाले में। और जैसे जैसे इसमें क्या होता है कि हमारे जो प्रोसेसिंग रेंडरिंग होती है, ठीक है, जैसे कि हमारा वीरे में भी था bucket and processing mode. So ये बेसिकली प्रोसेसिंग मोड पे ही होता है, ठीक है। इसमें पासेस होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी पासेस 12 हमारा दिखा रहा है। सो जैसे जैसे पासेस होते रहेंगे वैसे वैसे हमारी इमेज जो है वो क्लियर होती रहती है। सो जहाँ पे भी आपको लगता है कि आपकी इमेज अच्छी दिखने लग गई तो आप इसको स्टॉप भी कर सकते हैं। सो अभी हम इसको स्टॉप कर लेते हैं यहाँ से। सो स्टॉप करते ही आप देखेंगे कि इसमें यहाँ पे डी नॉइजिंग हमारा स्टार्ट हो गया है, ठीक है, 1 से 9 ये दिखा रहे हैं। सो डी नॉइजिंग में बेसिकली क्या होता है कि अभी आप जैसे देख रहे हैं इसमें, ठीक है, ये जो इमेज है अभी इसमें ग्रेन्स आ रहे हैं, ठीक है। सो ये ग्रेन्स ख़त्म हो जाएंगे जैसे हमारा ये डी नॉइजिंग वाला प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। सो ये हो गया हमारा। अभी मैं आपको ऑन ऑफ करके दिखा देता हूँ। जैसे डी नॉइजिंग हम ऑफ करते हैं तो ये देखिए ग्रेन्स, ठीक है, और ये ऑन करते ही ये हमारे ठीक हो गया है, ठीक है। सो डी नॉइजिंग हमारा यूज़ करता है इसमें। इसको हम स्टोर भी कर सकते हैं हिस्ट्री में जाके, अगर इस सीन को हम स्टोर करना चाहते हैं। सो ये हमारा स्टोर हो गया, इसमें टाइमिंग वगैरह और कितने पासेज है ये सारा इसमें दिखा दिया इसने। सो अलग अलग इन्वायरमेंट के साथ ये देखिए, ठीक है, हम कंपेयर भी कर सकते हैं कैसा हमारा आ रहा है, ठीक है। सो इसको भी हम सेव कर सकते हैं यहाँ से दूसरे एनवायरनमेंट के साथ, स्टोर करंट VFB। सो उस तरीके से हम अपने जो चारों रेंडर है वो अलग अलग एनवायरनमेंट के साथ सेव भी कर सकते हैं इसमें, ठीक है, और इनको कंपेयर करके हम देख भी सकते हैं। सो अभी मैं आपको कंपेयर करके दिखा देता हूँ, ठीक है। सपोज़ ये हमारा A है और ये मैंने सेकंड वाला ले लिया, सॉरी light mix में मैं इन्वायरमेंट ऑन कर लेता हूँ कोई एक, और अभी हम हिस्ट्री में जाएंगे और अब हम एक एक करके देखते हैं, ठीक है। तो ये सेम ही है, बी वाला ले लेते हैं। <clears throat> ये देखिए, ठीक है, डिफरेंस आप देख सकते हैं, मतलब ओवरऑल जो कलर है, ग्लास का रिफ्लेक्शन वगैरह, मतलब सब जगह इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, ठीक है, ओवरऑल सीन में। ये देखिए HDRI map का, ये हमारा दूसरा HDRI map है, सी वाला। सो काफ़ी फ़र्क है, ठीक है। HDRI map जैसा भी आप यूज़ करेंगे सो उसके हिसाब से आपके पूरे सीन में उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। सो ये लास्ट वाला है, ठीक है, ये देखिए। सो ये हमने मतलब चारों HDRI एक साथ हम यूज़ कर लिए इसमें, ठीक है। आप चार से ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं और मतलब सिंगल एक रेंडर में आप चारों का यूज़ करके देख सकते हैं कि आपका कौन सा अच्छा लग रहा है आपको। सो इसको आप सेव भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, क्लिक करके सेव का ऑप्शन आता है, सो आप इसको सेव कर सकते हैं। एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, quick 3ds का जो मेरा वेबसाइट है इसमें 3D library है। अगर आप चाहते हैं 3D library लेना सो आप मेरे को नीचे व्हाट्सएप कर सकते हैं, या आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर हाईलाइट हो रहा है। सो इस नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, और यहाँ से आप कोई भी लाइब्रेरी जो आप देख रहे हैं या परचेज़ कर सकते हैं। बहुत ही कम रेट पे आपको बहुत ही अच्छी प्राइस पे ये लाइब्रेरी मिल सकती है। सिंपली आप क्लिक करके देख भी सकते हैं कि इसमें क्या क्या है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें आपको मिल रही हैं। ये देखिए, ठीक है, ये मेरी एक्सटीरियर की लाइब्रेरी है, सो ये भी आप परचेज़ कर सकते हैं। इंटीरियर, एक्सटीरियर सब कुछ इसमें दिया हुआ है। सो जाइए और आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, इसमें से आप देख भी सकते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अगर आप international English language testing system जो कि IELTS के नाम से जाना जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, और मेरा एक फ्रेंड है जो कि काफ़ी टाइम से इसकी ट्रेनिंग कराता है, ठीक है। जो भी स्टूडेंट जो UK, Canada, ठीक है, और भी कंट्रीज़ जहाँ पे कि English लैंग्वेज यूज़ होती है, सो उसकी प्रिपरेशन ये कराते हैं और साथ में ये फ्रेंच लैंग्वेज की भी प्रिपरेशन कराते हैं। सो इन्होंने रिसेंटली अभी चैनल ओपन किया है। सो आप जो भी स्टूडेंट्स सीखना चाहते हैं, ठीक है, जो भी बाहर जाना चाहते हैं, English लैंग्वेज वगैरह काफ़ी स्टूडेंट्स का इन्होंने कराया हुआ है, ठीक है, जो बाहर गए हैं। और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, आप इनका चैनल विजिट कर सकते हैं और इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, इनसे रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी आप कर सकते हैं। सो होपफुली गाइज आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हमने light mix का यूज़ करते हुए अलग अलग HDRI map हम एक साथ रेंडर कर सकते हैं और अपने सीन को हम देख सकते हैं कौन से HDRI map में अच्छा लग रहा है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। सो अगर आपके कोई कमेंट्स, कोई सुझाव हो तो आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं, ठीक है। सो इसी तरीके की और भी मज़ेदार वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। तब तक के लिए गुड बाय।